नमस्ते दोस्तों, कैसे हो आप सब? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। हमेशा की तरह आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ कुछ धमाकेदार टिप्स एंड tricks. तो वीडियो के एंड तक जरूर देखिए, पसंद आए तो दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। तो यहाँ पे हमारी पहली टिप है क्लॉथ क्लिप को लेके। अगर थोड़ी बहुत टूटी फूटी क्लॉथ क्लिप है ना तो उसका भी यूज यहाँ पे आप कर सकते हो। तो ये देखिए मैंने डबल टेप लिया है और डबल टेप को लगाना है कुछ इस तरीके से इसके ऊपर। तो ये हमारा एक बन गया है ऑर्गेनाइजर। घर में आप इसे जहां चाहे वहां यूज कर सकते हो। बहुत ही अच्छे से आपका घर भी ऑर्गेनाइज रहेगा और साथ ही में आपका एक भी रुपया खर्चा नहीं होगा। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे यूज करना है। तो मैं इसे यूज करने वाली हूँ स्विच बोर्ड के ऊपर। चाहो तो आप घर में इसे कहीं भी यूज कर सकते हो। तो ये देखिए कई बार ऐसा होता है ना, जो हमारे चार्जर होते हैं चार्जिंग खत्म होने के बाद इसे हम ऐसे ही छोड़ देते हैं। जिसके घर बच्चे होते हैं छोटे वो खींचते हैं, चार्जर खराब भी हो सकता है। या फिर ऐसे ही स्विच बोर्ड के ऊपर एक दो चार्जर हैंग करके रखे हैं तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। तो इसके लिए आप एक छोटा सा काम कीजिए, जो क्लॉथ क्लिप है इस तरीके से लगा लीजिए। चाहो तो आप इसे दीवार के ऊपर भी लगा सकते हो। तो ये देखिए बस चार्जर को हम इस तरीके से गोल गोल करके थोड़ा सा फोल्ड करेंगे और आप देखोगे तो इसका हम दो तीन तरीके से यूज़ कर सकते हैं। एक तो देखिए यहाँ पे अगर आपको लगाना है तो लगा लीजिए, या फिर इस तरीके से भी लगा सकते हो। आप नीचे से देखिए कैसे लगा सकते हैं। साथ ही में आप इसे कई और चीज़ों को हैंग करने के लिए भी यूज़ कर सकते हो, की को हैंग करने के लिए यूज़ कर सकते हो। बहुत सारे यूज़ है, ज़रूर ट्राई कीजिए। चार्जर के लिए नहीं और भी कई चीज़ें आपकी अच्छे से इसमें सेट हो जाएगी। पसंद आया हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और यहाँ पे हमारी नेक्स्ट टिप है, इसके लिए मैंने थोड़ा सा कॉटन लिया है और कॉटन के ऊपर हम थोड़ा सा परफ्यूम अच्छे से स्प्रे कर रहे हैं। बस आपको हल्का सा यहाँ पे परफ्यूम जो है ना वो स्प्रे करना है, ज़्यादा गीला कॉटन नहीं चाहिए। बस इसके हम दो तीन गोले बनाएंगे, ज़्यादा कॉटन भी आप ले सकते हो। इसके मैं दो तीन गोले बनाने वाली हूँ। चाहो तो आप बहुत ज़्यादा कॉटन लेके इस तरीके से बहुत ज़्यादा गोले भी बना सकते हो। और ये आपके घर की सबसे बड़ी मुसीबत को दूर करने वाले हैं। वो कैसे चलिए देखते हैं। अब जैसे सर्दियों का मौसम है या फिर और भी कई मौसम है ना, क्या होता है घर में धूप नहीं आती है और बहुत ही अलग अजीब सी स्मेल आने लगती है। कितना भी घर साफ रखे फिर भी बैड स्मेल आती है। घर में अगर बैड स्मेल आती है तो फ्रेश फील नहीं होता, साथ ही में आप देखोगे पॉजिटिव एनर्जी आपको महसूस नहीं होगी। तो इसके लिए आपको अलग से रूम फ्रेशनर खरीदना पड़ेगा। पर यह सब कुछ करने से अच्छा है आप रूम फ्रेशनर के अलावा आप यहाँ पे कॉटन के गोले में इस तरीके से स्प्रे कर दीजिए परफ्यूम को और इस तरीके से जो गोले हैं वो रख दीजिए घर के कोनों कोनों में, जहां भी आपको लगता है बैड स्मेल आ रही है। खासकर देखिए जूतों चप्पल के रैक में ना ये स्मेल आने लगती है। तो यहाँ पे भी मैंने रखा है, वॉशिंग मशीन के वहां पे रखी है क्योंकि थोड़ा बहुत नमी की वजह से वहां स्मेल आती है। जहां आप डस्टबिन रखते हो वहां भी इसका रख सकते हो। बहुत ही अच्छे से आपके घर में खुशबू आएगी। पंद्रह बीस दिन तक आपको देखने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। और यहाँ पे हमारी जो नेक्स्ट टिप है वो है स्क्रबर के लिए। इससे हम बर्तन तो साफ करते हैं, पर कभी आपने सोचा है इसको भी साफ करने की जरूरत होती है। अगर इसे हम साफ नहीं करेंगे तो इसमें बहुत ज्यादा बैक्टीरिया हो जाते हैं, क्योंकि इसमें थोड़ा बहुत खाना फंस जाता है और बहुत दिनों तक इसमें रहता है, सड़ जाता है और बर्तन साफ होने के बजाय और भी ज्यादा गंदे हो सकते हैं, जो कि हमारे आंखों को दिखाई नहीं देता पर आपके खाने में वो जरूर जाएंगे और इससे घर में बीमारियां भी फैलती है। तो इसको आप ध्यान से देखिए, हर महिला को एक महीने में एक बार तो इसे जरूर करना चाहिए। ऐसी ये ट्रिक है, इससे आपके दो फायदे होंगे। एक तो आपका ये जो स्क्रबर है वो क्लीन हो जाएगा और इसी में आपकी जो स्क्रबर की जो धार है ना वो कम हो जाती है, सॉफ्ट हो जाता है, वो धार भी तेज हो जाएगी। तो देखिए बस हमें यहाँ पे क्या करना है, एक बार इसे इस तरीके से गैस को ऑन रख के इसके ऊपर रखना है, अच्छे से इसे जलने दीजिए, जिससे कि इसके अंदर का जो भी खाना फंसा है पूरा का पूरा जल जाता है। साथ ही में आप देखोगे पूरा ये ठंडा होने के बाद एक बार हाथ में लोगे ना, आपको खुद आपको महसूस होगा जो आपका स्क्रबर है जो कि बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो चुका था वो अच्छे से काम करने लगा है। तो एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए। और सबसे बड़ी बात है कि इसमें जो खाना फंसा होता है जो कि बहुत ज़्यादा गंदा और सड़ जाता है वो भी सारा का सारा जल जाएगा। तो महीने में एक बार तो इस तरीके से इसकी क्लीनिंग करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि हम सोचते हैं कि बर्तन तो साफ हो गए हैं, डायरेक्ट उसमें खाना खाते हैं, बच्चों को देते हैं, तो ये करना आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मैं कहूँगी महीने में एक बार, पंद्रह दिन में एक बार ये ज़रूर कीजिए। और इस तरीके से देखिए ठंडा होने के बाद हम इसे अगर थोड़ा सा शेक करेंगे तो इसमें से जो भी जला हुआ फंसा हुआ खाना था वो सारा का सारा गिर जाता है, मतलब ये साफ हो चुका है और साथ ही में बहुत अच्छे से काम करता है। और यहाँ पे हमारी जो नेक्स्ट टिप है वो है सिलेंडर के लिए। हम सभी के घर में दो सिलेंडर होते हैं और जहाँ भी सिलेंडर रखा जाता है या फिर चूल्हे पे जो सिलेंडर लगा होता है, नीचे जो सिलेंडर रखते हैं, यहाँ पे पानी के संपर्क में आते ही यहाँ पे जंग छूटने लगता है और फर्श के ऊपर इस तरीके से निशान होता है। ये निशान इतना जिद्दी होता है कि आपको मेहनत लगेगी और टाइम भी वेस्ट होगा। तो इसके लिए आपको एक छोटा सा ट्रिक है जिससे आपका ये जंग वाला दाग है ना, कहीं भी लगा हो, कितना भी पुराना हो, कितना भी बड़ा हो, एक चुटकियों में निकल जाएगा। तो इसके लिए आपको लेना है एक नींबू, कटा हुआ नींबू मैंने लिया है और नींबू के ऊपर डाला है थोड़ा सा हार्पिक। बस यही हमें करना है और कुछ इसमें हमें ऐड नहीं करना है। तो चलिए देखते इसे कैसे यूज करना है। बस आप ये जो जंग वाला दाग है ना, वहां पे इसे आप इस तरीके से रगड़ते जाइए। स्क्रबर की भी आपको जरूरत नहीं पड़ेगी। बस आपका ये जो नींबू का रस है ना, वो थोड़ा थोड़ा दबा के हमें निकालते जाना है, जिससे कि ये दाग चुटकियों में निकल जाएगा। और इसका रिजल्ट आपके सामने है। देखिए कितने अच्छे से दाग निकल रहा है। कितना भी पुराना दाग हो आराम से निकल जाएगा। एक बार जरूर ट्राई कीजिए। और ऐसे नए नए वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही में आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हो कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए, तो जल्दी से मैं वीडियो आपके लिए लेके आऊंगी। तो यहाँ पे देखिए बस आपको एक पुराने कपड़े से इसे साफ करना है, तो देखोगे दाग तुरंत गायब हो जाएगा। चाहो तो यहाँ पे आप ना पानी से भी इसे साफ कर सकते हो। तो देखिए कितना ज्यादा जो हमारा काम बढ़ने वाला था वो खत्म हो चुका है कुछ ही सेकंड में। तो ये है सिलेंडर पे नींबू का कमाल। आप भी एक बार जरूर ट्राई कीजिए। ज़्यादा पुराना जो खराब पड़ा हुआ नींबू होता है ना, वो भी चल जाएगा, ताज़ा नींबू लेने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। और हमारी जो नेक्स्ट टिप है वो है साबुन के लिए। यहाँ पे आप कोई भी जैसे बर्तन का साबुन ले सकते हो या फिर कपड़े का, या फिर बचे हुए साबुन के जो टुकड़े होते हैं ना, उसका भी आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे देखिए मैं बर्तन वाला साबुन लेना चाहती हूँ, चाहो तो आप दूसरा भी कोई साबुन ले सकते हो। तो अक्सर आपने देखा होगा घर में ऐसे कुछ काम होते हैं जिसको एक घंटों लग जाते हैं और बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है, पर ऐसे घंटों के काम अगर आपको मिनटों में करने हैं ना, तो आपको कुछ तो जुगाड़ ज़रूर करने पड़ेंगे।
ऐसी एक ट्रिक मैं आपके साथ लेके आई हूँ जो कि आपका रोज रोज का झंझट ही खत्म होने वाला है। तो ये देखिए, मैंने यहाँ पे जो साबुन है उसे कद्दूकस करके थोड़ा सा लिया है और इसी के अंदर मैं डाल रही हूँ एक गिलास पानी। यहाँ पे मैंने इसे पहले ही बहुत ज़्यादा बना के रखा है, मुझे इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ, यूज़फुल लगा, इसीलिए मैं आपके साथ भी शेयर कर रही हूँ। आप भी ज़रूर बनाइए। और इसी के अंदर हम डालेंगे एक चम्मच नमक और एक चम्मच खाने वाला सोडा। इसके अंदर हम और एक चीज़ ऐड करने वाले हैं, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे घर की कुछ चीज़ों का ही हम यूज़ कर रहे हैं और इससे आपका बहुत ज़्यादा फायदा होगा। और इसे बनाने में बिल्कुल जैसे दो से तीन मिनट लगते हैं। और इसी के अंदर हम डालने वाले हैं नींबू। चाहो तो आप यूज़ किए हुए नींबू के छिलके भी डाल सकते हो या फिर कुछ सूखे नींबू आपके पास पड़े हैं तो वो भी चल जाएंगे। एक ताज़ा मैंने फ्रेश नींबू लिया है और इसका रस मैं इसके अंदर डाल रही हूँ और जो बाकी नींबू के छिलके हैं ना उसे भी आप इस तरीके से डाल सकते हो। अब हम इसे रखेंगे गैस के ऊपर और अच्छे से इसे बॉयल होने देंगे। एक उबाल आने के बाद गैस को हमें बंद करना है और आपका जो रोज रोज का बर्तन मांजने का झंझट है ना वो खत्म होने वाला है इससे, क्योंकि देखिए क्या होता है, जो हम बर्तन मांजते हैं तो अक्सर आपने देखा होगा जो साबुन है बहुत जल्दी खत्म हो जाता है या फिर जैसे गल जाता है, गलने के बाद स्क्रबर के ऊपर बहुत ज़्यादा साबुन आ जाता है और उसी से आपके बर्तन भी अच्छे से साफ नहीं होते, सफ़ेद से कितना भी धुल लो फिर भी निशान होने लगते हैं। तो बस आपके ये सारे झंझट खत्म हो जाएंगे और साथ ही में आपको अगर साबुन से एलर्जी है तो ये भी प्रॉब्लम आपकी दूर होगी। तो ये लिक्विड देखिए अच्छे से बॉयल आने के बाद गैस को बंद कर दिया है और एक बॉटल के अंदर हमें इसे भरना है। बॉटल का जो ढक्कन है ना उसके ऊपर मैंने कुछ छेद बनाए हैं ताकि इसका अच्छे से यूज़ मैं कर पाऊँ। साथ ही में आप देखोगे इसको बहुत ज़्यादा अगर बना के रखते हो ना, साल भर के लिए भी आप बना के रख सकते हो, एक बॉटल में भर के रखिए। मार्केट में जो बर्तन का लिक्विड आता है साफ करने का, आप देखोगे बहुत जल्दी वो ख़त्म भी हो जाता है, महंगा भी होता है। उसके बजाय आप ये वाला लिक्विड यूज़ कीजिए जिससे कम साबुन में कम मेहनत में बर्तन भी साफ हो जाएंगे और इस तरीके से आपको हर बार साबुन लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जितने भी बर्तन है बस उसके ऊपर इस तरीके से स्प्रे कर दीजिए, सारा जो साबुन का लिक्विड है वो अच्छे से बर्तन के ऊपर लग जाएगा, जिससे आपको साबुन से एलर्जी भी नहीं होगी, साबुन भी कम खर्च होगा। जो आपका महीने भर साबुन चलता था वो दो महीने तक चलेगा। ज़रूर ट्राई कीजिए, इसे बार बार बनाने की ज़रूरत नहीं है। एक बार बना कर रखोगे साल भर आप यूज़ कर पाओगे। और घर की कुछ चीज़ों का हमने इसमें यूज़ किया है तो बर्तन भी अच्छे से साफ होने वाले हैं। तो कम खर्चे में ज़्यादा हम अच्छे से घर चला सकते हैं। ज़रूर ट्राई कीजिए और आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। पूरा वीडियो देखने के लिए दिल से थैंक यू.